तो चलिए दोस्तों हम लोग अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्रिएट करेंगे वीपीसी नेटवर्किंग। तो मैं चलो अपने फोल्डर के अंदर चला जाता हूँ। आपको चलो मैं यहाँ से न्यू फोल्डर, उसके अंदर तो मैंने ऑलरेडी सारे के सारे कोड रख रखा है, तो मैं एक न्यू फोल्डर चलो बनाता हूँ। गाइज मैंने ऑलरेडी सारे कोड को लिख रखा है, मैं बस आप लोगों को समझाने वाला हूँ और आप लोग प्लीज़ इसे खुद से करो, मेरे कोड को रेफर मत करना, अदरवाइज आप लोग को बहुत ही इशू होगा सीखने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सॉरी सबसे पहले हम एक फोल्डर क्रिएट करेंगे वीपीसी के लिए, वीपीसी नेटवर्किंग। ठीक है, अब इसके अंदर चलो हम लोग फाइल्स क्रिएट कर लेते हैं। दोस्तों मैंने आप लोगों को फाइल सेपरेशन में पढ़ा रखा है। रिसोर्सेज को एक जगह रखेंगे, वेरिएबल्स को एक जगह रखेंगे, प्रोवाइडर्स को एक जगह रखेंगे और डेटा को एक जगह रखेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं वीपीसी नेटवर्किंग। चलो मेन डॉट टी एफ। अब इसके अंदर क्या क्या हो रहा है, सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले हमें वीपीसी क्रिएट करना है। ठीक है दोस्तों, तो चलो सबसे पहले हम लोग यहाँ से एक मेन डॉट टी एफ और यहाँ पे हम लोग वीपीसी क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ आप लोग देख सकते हो ये वीपीसी क्रिएट हुआ। अब साइडर ब्लॉक देना है मुझे, तो ये चलो ये साइडर ब्लॉक दे रहा है। फिर मुझे जो डीएनएस होस्ट नेम होता है, जो डीएनएस सपोर्ट होता है, उसे इनेबल करना है या नहीं, तो ये मुझे इनेबल करना है, तभी आपको प्राइवेट, सॉरी तभी आपको पब्लिक, तभी आप पब्लिकली इंटरनेट से कनेक्ट कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही नेसेसरी होता है। आप लोगों ने अगर मैनुअली भी वीपीसी को लॉन्च किया होगा तो इन सब चीज़ों के बारे में देखा होगा। और मैंने आप लोगों को ऑलरेडी वेरिएबल्स के बारे में पढ़ा रखा है, तो मैं यहाँ वेरिएबल्स ही यूज कर रहा हूँ। ऑलमोस्ट मैं मैक्सिमम चीज़ों के लिए मैं वेरिएबल्स ही यूज करने वाला हूँ। तो ये हमारा हो गया वीपीसी क्रिएट। अब क्या क्रिएट करना है हमें, इंटरनेट गेटवे। तो इसके बाद हम लोग क्रिएट करेंगे इंटरनेट गेटवे। ठीक है, इसके बाद हम क्रिएट करेंगे इंटरनेट गेटवे। इंटरनेट गेटवे में दोस्तों क्या होता है, आप लोग भी जब डॉक्यूमेंट रेफर करोगे तो आपको इजीली ये सेम सब कुछ सेम मिलेगा। ऐसा नहीं है कि मैंने, चलो ये मत सोचना आप लोग कि चलो मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है तो यहाँ कुछ डिफरेंट होगा, डॉक्यूमेंट में कुछ डिफरेंट होगा, ऐसा नहीं है। ये एक्चुअली क्रिएट करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मैंने टाइम बचाने के लिए पहले ही क्रिएट करके मैं रख चुका हूँ। आप लोग डॉक्यूमेंट भी रेफर करो, कोई इशू नहीं। और मैं बोलूंगा कि आप डॉक्यूमेंट ही रेफर करो, प्लीज मेरा कोड रेफर मत करो, अदरवाइज आप नहीं सीख पाओगे।
ठीक है, क्योंकि आप जब डॉक्यूमेंट रेफर करते हो तो आपको बहुत समय ऐसा आएगा कि कुछ कुछ ऐसा, बहुत सारे एरर्स से आप लोगों को गुजरना पड़ेगा। तो वो चीजें ना, अगर आपको एरर आता है मतलब आप सीख रहे हो चीजों को। बहुत जरूरी है कि आपको कोड में एरर आए, अदरवाइज लिटरली आपको बहुत ही मुश्किल होगी जब प्रोडक्शन में आप काम करोगे तो। ऐसे आपको ना आपका ट्रबल शूट करने का क्षमता बढ़ता है, ठीक है। इसीलिए आप लोग प्लीज डॉक्यूमेंट को रेफर करना। अब जब VPC क्रिएट हो गया, इंटरनेट क्रिएट, क्रिएट हो गया, अब क्या क्रिएट करना है हमें? हमें सबनेट भी क्रिएट करना है, राउट टेबल भी क्रिएट करना है, सिक्योरिटी ग्रुप भी क्रिएट करना है। तो चलिए आइए देखते हैं बाकी सब चीजों को, ठीक है। ये चलो एबिलि-, चलो ये डेटा है, चलो मैंने लगता है मैंने गलती से मेन डॉट टी एफ में ही डेटा रख दिया, ये मुझे डालना है data dot T F file में, ठीक है। तो ये चलो मैं अभी स्किप मारता हूँ। अब मुझे क्रिएट करना है सबनेट्स। दोस्तों कौन कौन से सबनेट्स क्रिएट करने हैं मैंने आप लोगों को बताया था, दो पब्लिक सबनेट और दो डेटाबेस सबनेट। डेटाबेस सबनेट क्या है, प्राइवेट होगा, और पब्लिक सबनेट क्या होगा, वो पब्लिकली इंटरनेट पे एक्सेसिबल होगा। अब आपको डायग्राम मेरा याद होगा, अगर नहीं याद है तो आप लोग प्लीज जाके एक बार जो मैंने डायग्राम बताया है वो देख लो। हम लोग दो अवेलेबिलिटी जोन में हम लोग उसे लॉन्च करने वाले हैं, दोनों के दोनों सबनेट्स को, ठीक है। तो आप लोगों ने सुना मैंने क्या बोला, मैं दो अवेलेबिलिटी जोन में लॉन्च करने वाला हूं। तो चलिए अब देखते हैं दोस्तों, क्या आप लोग अवेलेबिलिटी जोन को खुद से क्रिएट कर सकते हो? नहीं, रीजन अवेलेबिलिटी जोन ये हम लोग खुद से क्रिएट नहीं कर सकते हैं, ये बाय डिफॉल्ट क्रिएटेड है AWS में। अगर हमें किसी पर्टिकुलर अवेलेबिलिटी जोन को यूज करना है ना, तो हमें डेटा प्रोवाइडर का, सॉरी डेटा ब्लॉक टाइप का इस्तेमाल करना होगा। हम लोग उस डेटा ब्लॉक टाइप से क्या करेंगे, डेटा क्या करेगा, आपको AWS अकाउंट पे जाएगा, अवेलेबिलिटी जोन जो भी चलिए जैसे यूएस ईस्ट वन में छः होता है, मुंबई रीजन में तीन अवेलेबिलिटी जोन हो गए, उस टाइप से जो भी अवेलेबिलिटी जोन है उसका डेटा उठा करके ले आएगा और आपको बताएगा कि हाँ भाई इस रीजन में छह अवेलेबिलिटी जोन है, अब आपको जो भी एजी यूज करना है आप उसे यूज कर सकते हो। तो ये काम हम अभी करने वाले हैं, क्योंकि हम जब अपने सबनेट को लॉन्च करेंगे तो हमें तो अवेलेबिलिटी जोन का जरूरत है, और कैसे, जब तक हम अपने सबनेट का जो स्क्रिप्ट है उसे अवेलेबिलिटी जोन के बारे में नहीं बताएंगे उसे कैसे पता चलेगा। और अवेलेबिलिटी जोन के बारे में बताने से पहले अवेलेबिलिटी जोन का जो डिटेल है वो हमारे पास होना चाहिए। तो हम लोग सबसे पहले अवेलेबिलिटी जोन का डिटेल्स निकालने वाले हैं। तो डिटेल्स के लिए क्या करते हैं, आपको मैंने बताया था डेटा डॉट टी एफ। अब इसके अंदर हम लोग डेटा ब्लॉक लिखने वाले हैं। तो ये रहा हमारा अवेलेबिलिटी जोन का जो है वो हो गया डेटा।
आप लोग देख सकते हो। अब ये क्या करेगा, ये जाएगा, ये पहले डेटा क्या करेगा, ये देख रहा है कि हाँ भाई इसे अवेलेबिलिटी जोन के बारे में पता करना है, ठीक है। अब क्या पता करना है, ये क्या करेगा, जाएगा और देखेगा जो भी अवेलेबिलिटी जोन अवेलेबल है। मान लो चलो यूएस ईस्ट वन में छह अवेलेबिलिटी जोन है, अगर उसमें से दो डाउन हो गया तो ये क्या करेगा, ये बस बाकी का चार ही लेकर के आएगा, छह के छह लेकर के नहीं आएगा, क्योंकि मैंने इसे बोला है कि जो अवेलेबल है उसी का डिटेल लेकर के आना। अब मैं क्या करूंगा, जब मैं सबनेट क्रिएट करूंगा, सबनेट क्रिएट करते टाइम मैं इसे एज ए रेफरेंस में लेने वाला हूँ अवेलेबिलिटी जोन के डिटेल को। तो चलिए आइए हम लोग देखते हैं। अब यहाँ से चलो पब्लिक हम क्या कर रहे हैं, पहले हमें पब्लिक सबनेट क्रिएट करना है। तो चलो इस पार्ट को मैं कॉपी कर लेता हूँ। Guys again I am saying don't use my code, use your documents. Okay, तो पहला सबनेट जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था, ये तो मैं चलो कुछ भी दे देता हूँ, और मैंने आप लोगों को पहले ही बता रखा है कि ये यूनिक होना चाहिए। आप जैसे देख सकते हो मुझे दो सबनेट्स क्रिएट करने हैं तो मैंने इसका नाम वन और इसका नाम टू दे रखा है, ये यूनिक है, ठीक है। अब कौन से VPC में आईडी में देना है वो मैंने दे दिया, आप लोग को मैंने रेफरेंस लेना बताया है। चलो मैंने ऊपर जो VPC use किया है वो यही है, A W S underscore V P C, second block type उसका माई VPC है और उसका मुझे आईडी चाहिए तो मैंने यहाँ दे रखा है। साइडर ब्लॉक क्या है, इस साइडर ब्लॉक मैं वेरिएबल के थ्रू पास कर रहा हूँ। या मैं या तो यहाँ मैं या तो यहाँ मैं या तो आपको CIDR block as an string दे, दे सकता था, या फिर मैं वेरिएबल की तरह पास कर सकता हूँ, ठीक है। वेरिएबल कैसे पास करना है मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। अब आ जाते हैं अवेलेबिलिटी जोन, वो कैसे देंगे, कैसे डेटा का रेफरेंस लेते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहला चीज मुझे रेफरेंस कहाँ से लेना है, डेटा से। तो चलो डेटा, अगर मुझे रेफरेंस वेरिएबल से लेना होता है तो मैं करता हूँ वेरिएबल से, ठीक है। अगर रिसोर्स से वेरिएबल मुझे रेफरेंस लेना होता है दोस्तों, रिसोर्स में पहले रिसोर्स ऐड नहीं करते हैं हम लोग, वेयर में ऐड करते हैं, डेटा में ऐड करते हैं, ठीक है। अब रिसोर्स, चलो हाँ चलो मैं कहाँ था, डेटा पे। अब सबसे पहले मुझे डेटा लेना है तो मैं डेटा ले चुका हूँ। अब डेटा में कौन सा डेटा चाहिए, तो आप लोग डेटा में आ जाओ, जो पहला ब्लॉक है A W S availability zone, वो यहाँ डालो डॉट करके। फिर सेकेंड में ये क्या है, मेरा सेकेंड ब्लॉक है, ये हो गया सेकेंड ब्लॉक। दोस्तों ये मत सोचना कि ये चलो ये दोनों अवेलेबल है, मैंने वहां पे ये वाला अवेलेबल नहीं, ये वाला अवेलेबल लिखा हूँ। चलो मैं इसको मॉडिफाई कर देता हूँ, आप लोग कंफ्यूज ना हो जाए। अ, चलो वन कर दिया, ठीक है।
यहाँ भी मैं अवेलेबल अंडर स्कोर वन कर देता हूँ। सेम चीज मैं नीचे भी कर देता हूँ। हम्म। अब क्या है नेम्स, ये नेम्स का मतलब क्या है, ये अवेलेबिलिटी जोन का नाम लेकर के आएगा। क्यों मैं नेम क्यों बोल रहा हूँ, मैं आईडी क्यों नहीं बोल रहा, मैं बाकी चीजों को भी ले सकता हूँ, बट मैं नेम क्यों मांग रहा हूँ, क्योंकि ये जो अवेलेबिलिटी जोन है ना दोस्तों, यहाँ पे एक्चुअली में आपको ऐसे नेम देना होता है। मैं यहाँ ये दे सकता हूँ यूएस ईस्ट वन ए, ये नेम हो गया। मैं अवेलेबिलिटी जोन का जो वैल्यू है वो नेम देना है, कौन सा अवेलेबिलिटी जोन आप यूज करना चाहते हो। तो अब मैंने आप लोग को बोला था अगर स्ट्रिंग है तो डबल क्वार्ट्स में देंगे, अगर हम लोग रेफरेंस ले रहे हैं तो डबल क्वार्ट्स में नहीं देते हैं, तो हम लोग यही रेफरेंस ले रहे हैं, ये हमारा रेफरेंस है, ठीक है। और यही रीजन है कि मैंने यहाँ नेम दिया है। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये जीरो क्या होता है। गाइज आप लोगों को आई गेस आई होप कि आप लोगों को एरे का कंसेप्ट पता होगा। एरे में क्या होता है, चलो मैं जल्दी से आपको ये भी बता देता हूँ मैंने यहाँ जीरो और वन क्यों रखा है, ये चीज़ आपको आगे भी चल के काम आने वाली है। लेट सपोज आपका एक एरे है फाइव फोर्टी सिक्स, चलो five comma two three comma one. अब यहाँ पे आप लोगों ने पढ़ा होगा, ये जो पहला जो फोर्टी सिक्स है ना, इसे हम लोग कहते हैं जीरोथ पोजीशन। ये हो गया जीरोथ पोजीशन। ये जो फाइव लिखा हुआ है इसे कहते हैं फर्स्ट पोजीशन, थ्री जो है उसे सेकंड, ये वन जो है उसे थर्ड पोजीशन। अगर पोजीशन वाइज देखा जाए तो ये जो फोर्टी सिक्स है ये जीरोथ पोजीशन पे है, ये जो फाइव है ये फर्स्ट पोजीशन, ये जो थर्ड है ये सेकंड पोजीशन, और ये जो वन है ये थर्ड पोजीशन। मीन्स हमारा जब हमें कोई भी वैल्यू देना होता है ना, उसका पोजीशन हम लोग ऐसे देते हैं। अब, अब जो भी जैसे आप लोग डेटा जब कलेक्ट करते हो ना दोस्तों, जो डेटा कलेक्ट करते हो, जैसे यहाँ भी ये जो अवेलेबिलिटी जोन का जो डेटा आया हुआ, ये किस फॉर्म में आता है, ये डेटा आपको ऐसे ही एज ए लिस्ट आता है, ठीक है। तो जो मैंने यहाँ पे ये जो ब्लॉक यूज किया, ये ब्लॉक आने के बाद इस ब्लॉक का आउटपुट क्या होगा वो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। इस ब्लॉक का आउटपुट आपको होगा US east one A, US east one B, US east one C, US east one D. दोस्तों ऐसे करते करते यूएस ईस्ट वन एफ तक जाता है, बिकॉज टोटल छह अवेलेबिलिटी जोन होते हैं यूएस ईस्ट वन में। तो ऐसे करते करते ये जाता है टोटल छह। तब यहाँ क्या होता है, ये जो पहला पार्ट है ना, ये जो पहला स्ट्रिंग है, इसे हम लोग कहते हैं जीरो पोजीशन। ये हो गया हमारा ज़ीरो पोजीशन। ये जो सेकंड वाला है यूएस ईस्ट वन भी, ये हो गया हमारा पोजीशन नंबर वन। ये जो थर्ड वाला है वो पोजीशन नंबर टू, सॉरी ये जो थर्ड वाला है ये पोजीशन नंबर टू, ये जो फोर्थ वाला है ये पोजीशन नंबर थर्ड। तो अगर हमें रेफरेंस लेना हो, अगर मुझे कहीं मेंशन करना हो यूएस ईस्ट वन, तो मैं उसे मेंशन करूंगा ब्रैकेट में, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर, इस मैं उसे ऐसे मेंशन कर सकता हूँ। मैं इसका मतलब ये हुआ कि भाई ये जो लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग है ना, इसमें जीरोथ नंबर पोजीशन पे जो भी वैल्यू है वो वैल्यू आप यूज कर लो। तो यहाँ क्या है आप लोग देख सकते हो, यहाँ जो जीरोथ मैंने डाला है जीरो पोजीशन पे क्या है, यूएस ईस्ट वन ए है, तो इसका वैल्यू होगा यूएस ईस्ट वन ए। ठीक है, सेम जब मैं सेकंड पब्लिक सबनेट को यूज कर रहा हूँ तो आप लोग देख सकते हो सब कुछ सेम है, बस यहाँ पे मैंने वन डाल दिया है, मतलब इसका वैल्यू क्या होगा US east one B. I hope कि आप लोगों को ये कंसेप्ट समझ में आ गया हो दोस्तों। इस बात को जरूर ध्यान में रखना, प्रोडक्शन में बहुत यूज होता है, कंपनी में आपको ये सारी चीजें बहुत यूज होती है, इन बातों का आपको ख्याल रखना होगा। अब देखो कोई भी सबनेट को पब्लिक सबनेट में कैसे कन्वर्ट करते हैं, उसका भी Terraform ने स्टेटमेंट दे रखा है, map public IP on launch. इसके अंदर जो भी आप इंस्टेंस लॉन्च करोगे ना दोस्तों, उसमें public IP address launch map हो जाएगा। ठीक है, इसका वैल्यू ट्रू करना पड़ता है। तो चलो ये था हमारा पब्लिक सबनेट। I hope कि आप लोग पब्लिक सबनेट समझ गए होंगे। अब दोस्तों मैं पब्लिक सबनेट मैंने वन टू, आप लोगों ने डायग्राम में याद होगा, मैंने आप लोगों ने देखा होगा, मैंने बस एक ही EC2 वहां डाला है, बस दो दो सबनेट लॉन्च कर रहा हूँ। ऐसा क्यों? रीजन ये है कि जब आप लोड बैलेंसर लॉन्च करते हो ना, तो लोड बैलेंसर को मिनिमम टू सबनेट्स चाहिए लॉन्च करने के लिए, और वो भी दोनों अलग-अलग अवेलेबिलिटी जोन में। यही रीजन है कि मैंने दो पब्लिक सबनेट और दो अलग-अलग अवेलेबिलिटी जोन में उसे लॉन्च किया है। सेम केस डेटाबेस के साथ भी है। डेटाबेस का भी जो सबनेट होता है, जो प्राइवेट सबनेट होता है, उसका भी यही कंडीशन है कि भाई उसके पास दो सबनेट होना चाहिए और दोनों अवेलेबिलिटी अलग-अलग अवेलेबिलिटी जोन में। या because RDS क्या है, आरडीएस हो गया, लोड बैलेंसर्स, ये सारे हाई अवेलेबिलिटी के लिए यूज होते हैं। आरडीएस तो इस रीजन से हाई अवेलेबिलिटी के लिए पहले ही वो हमें उन्हें मेंशन करना होता है कि ये दो अवेलेबिलिटी जोन है, इस दोनों अवेलेबिलिटी जोन में ये ये सबनेट्स है जो आप लोग को in case of high availability आपको यूज करना है। ठीक है, ये तो था पब्लिक सबनेट। अब हम लोग देखते हैं, अब क्रिएट करेंगे हम लोग डेटाबेस सबनेट्स को। चलिए डेटाबेस सबनेट का ये हो गया कोड। तो ये भी सेम है, यहाँ भी कुछ इशू नहीं है, बस यहाँ आप लोग देख सकते हो map public IP on launch को मैंने कर दिया है फॉल्स। सेम चीज जो ऊपर है ये है ट्रू, ट्रू आप लोग को मैं वेरिएबल फाइल में दिखाऊंगा। ठीक है, ये कर दिया मैंने फॉल्स, तो ये हो गया प्राइवेट। और यहाँ भी सेम वही एक यूएस ईस्ट वन में लॉन्च हो रहा है, एक यूएस ईस्ट वन बी में लॉन्च हो रहा है। ठीक है, तो हमारा सबनेट भी क्रिएट हो गया। अब क्या रह गया, अब हमारा रह गया राउट टेबल।
दोस्तों ये सारे चीजें मैंने कैसे क्रिएट करना है डॉक्यूमेंट से देख के मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो अगर आप लोग समझ नहीं पा रहे हैं चीज़ों को तो प्लीज़ मेरे पुराने लेक्चर्स को देखो, आप लोग समझ जाओगे। तो सबसे पहले राउट टेबल में क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले राउट टेबल क्रिएट कर लेते हैं। और अगर राउट टेबल में मुझे कोई स्पेसिफिक पाथ देना हो कि हाँ भाई इस साइडर ब्लॉक पे ट्रैफिक भी जाना चाहिए, तो हम लोग कैसे करते हैं, एक नया राउट क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने क्रिएट किया, मैंने क्या बोला था, ये जो है ये पब्लिक राउट टेबल है, इस राउट टेबल में जो भी सबनेट्स होंगे वो पब्लिक सबनेट्स को मैं अटैच करने वाला हूँ। और ये it should be internet facing, it should be accessible through internet. तो मैंने डेस्टिनेशन साइडर एक दे दिया अलग से zero dot zero dot zero dot zero slash zero, और इसे मैंने इंटरनेट गेटवे आईडी को राउट कर दिया है। और इस ये जो राउट है, इस राउट को मैंने अटैच कर दिया है इस राउट टेबल के साथ। आप देख सकते हो इस राउट टेबल के साथ ये अटैच हो चुका है। तो ये जो राउट टेबल क्रिएट होगा इसके पास दो पाथ होंगे। एक तो बाय डिफॉल्ट होता है राउट टेबल जब भी क्रिएट करोगे आप बाय डिफॉल्ट उसमें local path, local route by default उसमें रहता है। लोकल राउट में जो साइडर ब्लॉक होता है वो होता है आपका VPC का साइडर ब्लॉक, और ये एक एडिशनल पाथ, ये एडिशनल राउट ये भी ऐड हो जाएगा। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। एक हम लोग को डेटाबेस का भी राउट चाहिए, वो ये रहा डेटाबेस राउट। अब डेटाबेस राउट में क्या है दोस्तों, database route should be, should not be accessible from internet. तो वही मैंने किया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने ऐसा कोई भी राउट जीरो डॉट जीरो कोई भी ऐसा राउट नहीं दिया है। मीन्स यहाँ पे बस एक ही राउट होगा, लोकल राउट, जो कि होगा VPC का साइडर ब्लॉक। अब ना आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग देखते हैं, अब जो राउट टेबल क्रिएट होता है ना दोस्तों, वहां पे हम लोग सबनेट्स को अटैच भी करते हैं। तो यही हम लोग अभी करने वाले हैं, राउट टेबल में सबनेट्स को हम लोग अटैच करने वाले हैं। तो पहला एसोसिएशन, पहला राउट टेबल, ठीक है, आपका जो पहला सबनेट था, पहला पब्लिक सबनेट, उससे पब्लिक राउट टेबल के साथ हमें अटैच करना है। तो आप लोग देख सकते हो subnet ID A W S underscore subnet dot public subnet one dot I D, कैसे रेफरेंस देना है आपको पता है। फिर राउट टेबल आईडी भी यहाँ देना होता है। राउट टेबल आईडी क्या होगा, जो राउट टेबल होगा, ये राउट टेबल ब्लॉक टाइप हो गया, ये वहां पे पब्लिक राउट टेबल पे मुझे अटैच करना है डॉट आईडी। तो आप लोग देख सकते हो पब्लिक सबनेट को मैंने पब्लिक राउट टेबल से अटैच कर दिया। Same goes for the second public subnet, ये पब्लिक सबनेट 2 है, इसे भी मैं सेम पब्लिक राउट टेबल से अटैच कर सकता हूँ। गाइज आप सिंगल राउट टेबल में मल्टीपल सबनेट्स अटैच कर सकते हो, वही मैंने किया है। अब आता है डेटाबेस राउट टेबल। अब डेटाबेस के लिए क्या करेंगे हम लोग, जो डेटाबेस सबनेट को है उसको, उस डेटाबेस सबनेट को हम लोग डेटाबेस के राउट टेबल के साथ अटैच करेंगे जो कि प्राइवेटली एक्सेसिबल होगा, वही मैंने किया है। फिर डेटाबेस सबनेट 2 को भी हम लोग क्या करेंगे, डेटाबेस राउट टेबल से ही अटैच करेंगे। तो I hope कि आप लोग ये भी समझ गए होंगे।
अब आते हैं सिक्योरिटी ग्रुप पे, ये हमारा लास्ट है VPC नेटवर्किंग में। तो दोस्तों जो सिक्योरिटी ग्रुप है ना, मैंने एक ही क्रिएट किया है। मैं ऐसा नहीं कि मैं डेटाबेस के लिए कुछ अलग क्रिएट कर रहा हूँ, सबनेट्स के लिए सॉरी ई सी टू इंस्टेंस के लिए कुछ अलग क्रिएट कर रहा हूँ। एनीवे हमारा डेटाबेस एक्सेसिबल नहीं होगा बिकॉज जो सबनेट्स में डेटाबेस क्रिएट हो रहा है उसके पास कोई भी पब्लिक राउट नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो मैं बस एक ही सबनेट क्रिएट, आप चाहो तो दो सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट कर सकते हो, एक डेटाबेस के लिए भी और एक सर्वर के लिए भी। That totally depends on you. चलो इसे आप असाइनमेंट ही ले लो, ठीक है। अब इस सिक्योरिटी ग्रुप पे मैंने क्या किया, किस VPC में क्रिएट होना है ये मैंने बता दिया, उसका इंग्रेंस रूल क्या होगा। क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा जो एप्लीकेशन है वो पब्लिकली इंटर, पब्लिक इंटरनेट पे एक्सेसिबल हो, तो मैंने सारे पोर्ट्स को ओपन कर दिया है। जीरो डॉट जीरो जो साइडर रेंज है वो भी zero dot zero dot zero dot zero slash दे दिया है। ये हमारा इनबाउंड रूल है। और ये जो एग्रेस में लिखा है, एग्रेस का मतलब होता है हमारा आउटबाउंड रूल। तो सारे के सारे पोर्ट्स, पार्ट्स, एवरीथिंग मैंने मेंशन कर दिया है और ये हुआ हमारा सिक्योरिटी ग्रुप। तो दोस्तों ये था हमारा VPC नेटवर्किंग। अब आप लोगों ने देखा मैंने डेटा डॉट टी एफ भी क्रिएट कर रखा है। अब चलो बाकी के जो भी चीज़ों को है, ये हमारा मेन फाइल होता है, ये मेन है। अब बाकी की चीज़ें क्या है, वेरिएबल होंगे। चलो बाकी की चीज़ें क्या है, यहाँ वेरिएबल है। तो वेरिएबल क्या होता है दोस्तों, मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता रखा है। सिंपल नाम होता है और इसका वैल्यू आप यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है। और ये वेरिएबल को आप कैसे रेफरेंस देना है मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया। तो ये सारे वेरिएबल्स को जस्ट मैं एज इट इज कॉपी और पेस्ट करने वाला हूँ। यहाँ से एक नया फाइल क्रिएट करूंगा, वेरिएबल डॉट टी एफ, और उसके अंदर सारे डिटेल्स को मैं कॉपी पेस्ट मार दूंगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट प्रोवाइडर। तो गाइज मैंने आप लोगों को बताया था प्रोवाइडर कितना ज़रूरी होता है। तो चलो प्रोवाइडर के लिए भी एक नया, नया बना देते हैं, प्रोवाइडर डॉट टी एफ। इसके अंदर भी हम लोग प्रोवाइडर चलो बना दिया हम लोगों ने। अब एक और क्या होगा, मेन हो गया, प्रोवाइडर हो गया, वेरिएबल हो गया, आउटपुट भी तो होगा, आउटपुट डॉट टी एफ। चलो तो दोस्तों हम लोग को जो जरूरी है मैं उसे ही आउटपुट ले रहा हूँ, ठीक है। चलो तो ये हमारा VPC नेटवर्किंग का स्क्रिप्ट क्रिएट हो चुका है, रेडी हो चुका है। चलो मैं पहले आप लोगों को अपने AWS कंसोल पे शो कर देता हूँ। कुछ भी नहीं है हमारे AWS कंसोल पे। ये नॉर्दर्न वर्जीनिया है, चलो ठीक है, आप लोग देख सकते हो कुछ भी नहीं है यहाँ पे।
यहाँ से स्टेटस है जो हम लोग स्टेटस यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो VPC zero, subnet zero, everything is zero, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम लोग यहाँ से इसे लॉन्च करते हैं। सबसे पहला काम आप लोग को याद होगा, सबसे पहला काम हमें क्या करना है, जिस भी डायरेक्टरी में आपका कोड रखा हुआ है उस कोड के उस डायरेक्टरी के अंदर जाकर के Terraform आईनिट रन करना है आपको। तो ये जो VPC नेटवर्किंग डायरेक्टरी है ना, उसके अंदर मुझे Terraform आईनिट रन करना है। अब मैं यहाँ पे Terraform प्लान और अप्लाई करूंगा तो इस VPC नेटवर्किंग डायरेक्टरी के अंदर जो भी फाइल है वो सारे file at a time run होंगे। यही रीजन है दोस्तों कि सेम फोल्डर के अंदर मैं RDS और EC2 नहीं, का कमांड का स्क्रिप्ट नहीं रख रहा हूँ, क्योंकि मैं चा-, मैं चाहता हूँ कि वो तीनों में अलग-अलग रन करूँ, ना कि सेम टाइम पर। नेक्स्ट करते हैं हम लोग प्लान। चलो हम लोग देखते हैं यहाँ पे आखिर क्या इशू हुआ। Line number 68 main dot T F file में क्या है, a data resource AWS availability zone underscore zones available has not been declare in the root module. ये क्या बोल रहा है कि ये जो स्टेटमेंट है ना यहाँ पे कुछ गलत बता रहा है। दोस्तों आप लोग को याद होगा मैंने जो डेटा लिया था इसका नाम मैंने मॉडिफाई करके अवेलेबल अंडर स्कोर वन कर दिया था, वो चीजें यहाँ मेंशन नहीं है। चलो मैं वो चीजों को देख लेता हूँ। ये दो लाइन में, एक लाइन नंबर 58 में सेम इशू और लाइन नंबर 68 में भी सेम इशू। चलिए हम लोग कोई बात नहीं देख लेते हैं। मेन डॉट टी एफ में आप जाओ, यहाँ से लाइन नंबर पहले 58, 58 में यहाँ अवेलेबल अंडर स्कोर 1 होगा और लाइन नंबर 68 यहाँ भी अवेलेबल अंडर स्कोर 1 होगा। गाइस एरर आया तो उसे डरना नहीं है, ठीक है। आपको बस एरर को ध्यान से पढ़ के समझना है कि आखिर इशू कहाँ है। देखिए हमारा प्लान हो चुका है सक्सेसफुली। इसे मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, एक सेकेंड। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से अप्लाई करेंगे। तो हमारा सारा रिसोर्स क्रिएट हो चुका है और दोस्तों मैंने जैसा कि आप लोग को आउटपुट भी दिखाया था, हमारा आउटपुट भी आ चुका है। ओह सॉरी, ये जो है मैं यहाँ VPC का आउटपुट ले रहा हूँ, सबनेट का नहीं, तो ये नाम VPC होगा। गाइस आप लोग देख सकते हो ये VPC का ही आउटपुट है और यहाँ जो आउटपुट भी आ रहा है वो VPC का ही आईडी शो कर रहा है, बस यहाँ सबनेट मेंशन कर दे रहा है। तो मैं आउटपुट करके VPC अंडर स्कोर आईडी कर देता हूँ।
चलो फिर से अप्लाई करता हूँ। अभी कुछ भी मॉडिफाई नहीं होगा बिकॉज़ हमारा कंप्लीट इंफ्रा क्रिएट हो चुका है। अभी बस मुझे आउटपुट आएगा, आप लोग देख लेना। मैंने आप लोग को स्टेट फ़ाइल के बारे में बताया था, ये अभी जाकर के पुराने स्टेट से मैच करेगा जो यहाँ इस टी एफ स्टेट में मेंशन्ड है, उससे मैच करेगा और देखेगा कि भाई कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। तो देखो कोई भी चेंजेस नहीं हुआ, zero resource, zero add, zero change, zero destroy. बस क्या हुआ, उसने जो आउटपुट दिया वो मॉडिफाई कर दिया, VPC आईडी अब यहाँ पे शो कर रहा है। चलो हम लोग कंसोल में भी देख लेते हैं। सो गाइस आप लोग देख सकते हो हमारा VPC क्रिएट हो चुका है, हमारा सबनेट्स क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे चार सबनेट हमने क्रिएट किए थे, दो सबनेट आपको डेटाबेस के लिए और दो सबनेट पब्लिक के लिए। आप लोग देख सकते हो डेटाबेस पब्लिक। अब हम लोग राउट टेबल देख लेते हैं। हमारा दो राउट टेबल क्रिएट हो चुका है, एक डेटाबेस एक पब्लिक राउट टेबल। चलिए पब्लिक राउट टेबल पे देख लेते हैं। आपको याद होगा पब्लिक राउट टेबल में मैंने दो राउट ऐड किया था, एक जो बाई डिफ़ॉल्ट होता है आपको, सॉरी, एक जो बाई डिफ़ॉल्ट होता है वो लोकल होता है, और एक ये मैंने आ, अलग से डाला था, अलग से अटैच किया था इंटरनेट गेटवे के थ्रू। अब यहाँ पे हम लोग सबनेट एसोसिएशन देख लेते हैं। दो सबनेट्स ऑलरेडी यहाँ पे एसोसिएट किए गए हैं, एक पब्लिक सबनेट वन ए, एक पब्लिक सबनेट वन बी। अब आइए हम लोग राउट डेटाबेस राउट टेबल को देखते हैं। डेटाबेस राउट टेबल में जो सबनेट अटैच्ड है वो पहला डेटाबेस वन है और डेटाबेस टू है। और यहाँ पे जो राउट टेबल है वो आप, वो भी आप लोग को दिखा देता हूँ। यहाँ बस लोकल राउट है, कोई भी पब्लिक इंटरनेट पे कोई भी राउट नहीं है, ठीक है। अब चलिए हम लोग आकर के देखते हैं सिक्योरिटी ग्रुप पे। तो दोस्तों ये हमारा सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट हो चुका है। गाइज ये ये एक default security group by default always VPC के साथ क्रिएट होता है। सो, मैं अभी इसको इग्नोर कर रहा हूँ। मैंने जो खुद से जो सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट किया है मैं इसे ऐड करने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हो inbound rule all traffic allowed है ऑन इंटरनेट। तो दोस्तों ये तो हमारा नेटवर्किंग कंपोनेंट क्रिएट हो गया है। थैंक यू सो मच दोस्तों। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आरडीएस डेटाबेस क्रिएट करेंगे।